इस दौरान उन्होंने दोशियों पर कड़ी कारवाई की चिताब नी दी, शिक्षा मंत्री ने कहा कि सरकार zero error परिक्षा के लिए प्रतिबद है, सरकार जाज के लिए एक high level कमेटी गठित करनी जा रही है, कमेटी NTA पर सिफारश देगी, छात्रों का हित हमारी प्राथमिकता है, इसमें कोई सरकार किसी गुनेगार को नहीं छोड़ेगी, शिक्षा मंत्री ने बताया कि टेक्नो क्रेटर्स, साइंटिस्ट, अकैडमिशियन, साइकोलोजिस्ट, बैकड़ाउंड के लोगों को मिलाकर सरकार कमेटी बनाएगी, और जोलधी इसे नोटिफाइ किया पानकारी भी आरे है